कामते नागाओं की नगरीन नागपूर जिसे आज हम दिक्षा भूमी के नाम से जानते हैं इस नाग नगरी से मात्र 16 किलोमेटर की दूरी पर बसा एक छोटा सा नगर जिसे नागपूर का उप नगर भी कहा जाता है और अमबेडकर वादी आंदुलन की द्रश्टी से देखा जाए तो ये नगर अमबेडकर वादी आंदुलन में बड़ा महतुपूर्ण योगदान देता रहा है यही वह कामती नगर है जिसने जैभिम प्रवर्तक बाबू हरदास एलन को सहे जा और एक दूसरे हरदास यानि कि हरदास आवले बाबू जो बाबा सहब डॉक्टर मेड करके परिवर्तन वादी आंदुलन का बड़ा महतुपूर्ण अंग रहे हैं ऐसे हरदास आवले बाबू का जन्ड भी कामती के छावनी परिशद इलाके में एक जुलाई उनिस्सो सुलह में हुआ लेकिन इसके बाद आवले बाबू जी का पूरा परिवार राइपूर में शिफ्ट हुआ और बाबू जी की मैट्रिक तक की पढ़ाई राइपूर में ही हुई आवले बाबू विज्ञान के सनातक रहें और एलल्बिक की पढ़ाई तथा सनातक की पढ़ाई नापूर से ही की अम्बेड करवादी आंदुलन में विभिन्द आयामों पर अपना योगदान देने वाले आवले बाबू अत्यंत सरल, सीधे, लेकिन तर्क संगत और विद्वत्ता की धनी रहें उनके समकाली निताओं में दादा साहब का एक बाड आर्डी भंडारे, बरिस्टर राजभो खूबरागडे, इन जैसे अम्बेड करवादी आंदुलन की सेकंड लेंड लेडर्शिप रही है लेकिन इन सब में आवले बाबू का व्यत्तित्व विशेश उलेख निये है परमपुज डाक्टर बाबा साहब आंबेड कर इनके आंदुलन में कई अनेक सिपाई थे और अनेक सिपाईों में आवले बाबू एक निष्ठावान सिपाई थे जिनोंने अपना संपूर्ण जीवन आंबेड करी आंदुलन में जोग दिया और मद्यप्रांद वराड़ी नहीं पूरा समुचा माहराश में आंबेड करी आंदुलन में उनका जो कारिय है उनके कारिय से यह पता चलता है कि बाबू आवडे एक समर्पित निष्ठावान जुन्जारू कारे करता थे बाबा साब के इन्होंने बाबा साब डॉक्टर आमबेटकर का उननीस सो बावन में भंडारा से जो इलेक्शन हुआ था उसमें प्रचार की धूरा समाली थी सामाने जन्वता के पास जाकर बाबा साब डॉक्टर आमबेटकर की महति उनके कारिय की महति और उनके राजकिय योगिता के बारे में सामाने लोगों के सामने जाकर अलग-अलग मीटिंगों लेकर उनके जीवन का महत पूर्ण अंग जो है उसका लोगों के सामने प्रचार करते हुए बाबा साब डॉक्टर आमबेटकर की राजकिय महत्ता कैसी है कितनी आवशक है और उनका पालियमेंड में जाना कितना जरूरी है यह बात वो बाबा साब डॉक्टर आमबेटकर के नाम से लोगों में जाकर छोटी-छोटी मिटिंगे लेकर पॉंपलेट लेकर पेपरों में न्यूज देकर वो बाबा साब डॉक्टर आमबेटकर का प्रचार किया करते थे और वे स्वयम भी जब 1955 में बंडारा से ही खड़े हुए तब भी उन्होंने इसी तरह से इलेक्षन का प्रचार किया बाबा साब आमबेट करके लोगों के अलावा बाकी जो लोग है विचार करने वाले विवेकशील लोग है जो किसी तरह से जाते भेट को ना मानने वाले लोग है उनके पास जाकर अपने बाबा साब की महति कहना और उनके प्रती लोगों के मन में प्यार जगाना ये आवले बाबुजी के वक्तुत्व का, उनके भाशन का और उनके एलेक्षन प्रणाली का बहुत बड़ा महत्वपूर्ण अंगर रहा सन 1940 से आवले बाबु के सारवजनिक जीवन की शिर्वात होती है नापुर के नवा नकाशा इलाके में समता सैनिक दल की एक छोटी सी शाखा के साथ जिसमें आवले बाबु आत्म रख्षा के गुर सिखाते हैं जहाँ पे वो उनका निवास था लशकरी बाग में तो वो कुछ सैनिकों को लेकर समता सैनिक दल की नापकुर में स्तापना हुई, उन्होंने कवायत पड़ाया सिष्थ, डिसिपलेन सैनिको को, और एक क्याडर बेश सैनिक तयार करने का काम उन्होंने किया. तो वास्तविक आमबेटकरी आंदोलन में जब वो छात्र थे तबीज से वह फूत पड़े हुए और वनिस सो बैलिस में हम देखते हैं कि यही नागपुर के भूमी में समता सहिनिक दल का अधिवेशन हुआ अधिवेशन में खासदार गोपाल सिंग्या देख से थे ओड़े बाबुका जो काम देखकर समता सहिनिक दल में पूरा अनुने सिपान बेरार इने गाव गाव तक के समता सहिनिक दल की शाकाय स्तापित करने का ओड़े बाबु ने महत परयास किया और इसलिए हम देखते हैं कि जहां कहीं भी दलित बहुत द समाज पर अन्या हुआ उनके हकों का छिनने के कोशिश हुई तब तब आवड़ेबाब उने अपने Republican Party के माध्यम के द्वारा उसको शडूलकास Federation के माध्यम के द्वारा उस अन्या अत्याचार को खत्म करने के लिए पूरी कोशिश की अंदोलन करके लोगों के जुलूस निकालकर लोगों का निश्यद मौरचा निकालकर और जहां कई हो सका, उन्होंने अपनी हिम्मत दिखा कर लोगों में विश्वास पैदा किया, उनके दिल दिमाग में आत्मविश्वास पैदा किया, उनके मन से डर को निकाला, और बाबा साथ डॉक्टर रामबेटर का विचार जो था, वो अंदोलन के द्वारा लोगों में पहुंच आया. संता सेनिक दल की एक विशेष्टा है, वहां कारिय करता बौधी की स्तर पर विचारधारा से पक्का हो जाता है, वरना कोई ये सोज भी नहीं सकता था कि एक अधना सा युवक अम्बिल्ड करवादी राजनिती का धुरंधर बन जाएगा ये आवले बाबु के राजनिती क्छमता और गुणवता की सामर्थ है, कि सन 1944 में उन्हें शेडूल कास्ट फेडरेशन में बरार मधिपरांत का संगठन मंत्री चुना गया जब 1942 में यही नागपूर के भूमी में इन्हें सेडूल काल फेडरेशन की स्तापना हुई, अब स्तापना होने के बाद में कुछ छे महने के बाद में ओड़े बाबु का कारे देखके उनको जो है मधिपरांत वराट का अर्गनाइजिंग सेकरेटरी महासाचिव बनाया और जब कस्तूचर पार्क में जब बाबा साब की सभा हुई तो वो सभा में सत्तर हजार से भी ज़्यादा लोग महजुद थे और सभा का जो नियोजन है वो सभा को एसेशवी करने में आवड़े बाबु का महत पूर्ण रोल रहा है और उस समय जो चुनाव होने वाले थ सभार से 14 लोग उमेद्वार खड़े थे तो आवड़े बाबु यह उम्रेट और नापूर लोग सभा से खड़े थे लेकिन वह चुनके नहीं आये लेकिन सभा जो सपल हुई और उसके बाद में पूरे मद्यपरांद बराड में फेडरेशन का जो कारिया है सेशन करती जम सभांद वराड जो है वो पूरा पैदल चलके कभी याताहत के साधनों का अभाव था यह पूरा अपना जो समय है वो बाबा साब के सामाजिक आंदोलन में उन्होंने दिया है एडोकेट बाबु हरिदास आवले चारित्र विनम्रता से भरपूर निश्ठावान विक्तित्व रहें विसामाजिक मुद्दों के प्रती इतने समविदीन शील रहे कि उनकी समविदन शीलता उनके भाशनों में भी छलकती है भूक मरीज से जूज रहे बिड़ी मजदूरों की समस्याओं को लेकर आवले बाबु का चिंतन जो उन्होंने महराष्ट विधान परिशत के समक्ष प्रस्तूत किया वो आज भी प्रासंगिक है और उतना ही गंभीर भी जिससे आवले बाबु एक मजदूर नेता की भूमिका में उपस्थित होते हैं उन्होंने सिदार्त मिल कामगार संगटना या वनी सो पच्पन में स्किस्तापना की थी संगटना की जब सवसर जिले में कच्छ ढाना करके ग्राम है सवसर तालुका में छिनवड़ा डिस्टिक में तो कुछ जो मजदूर है वेतन के लिए छे मैने तक उन्होंने संप पुकारा था और यहा संप जो है वो सिदार्त मिल कामगार संग के द्वारा आजूत किया था तो इसके बाद में यह संप अत्यंत सनद सिर मार्ग से आउड़े बाबु ने जो है इसका मार्ग निकाला और उस समय में जो मज़ूर मंत्री थे मदप्रदेश के आउड़े बाबु को एने जो उनकी जो कैडर बेस, संगटन सक्ति देखके वो उन्होंने उसकी प्रसेंस्या की, तो कई तमाम जो मजदूर लोग थे, बिड़ी मजदूर है, खान मजदूर है, ये जो मजदूर है, मील मजदूर है, इन मजदूरों को उनका जो अधिकार है और जो हक दिलाने में आवड़े बागू हर बार वो सक्रे रहते थे ये बात बिलकुल सच है, कि जो वेक्तित्व अपने जीवन को सामाजिक जीवन से जूड़ देता है, और लोगों की समस्याएं उनके अपने संगर्ष का हिस्सा बन जाती है, तो समाज की द्रष्टी में वे अनमोल हो जाते हैं, लेकिन अपने वेक्तिक जीवन में बिलकु अभाव ग्रस्त बने रहते हैं, आवले बाबु के साथ भी यही हुआ, उनका जीवन विद्वत्ता, समझ और सामाजिक प्रतिष्ठा में तो भरपूर था, लेकिन आर्थिक इस तर पर बहुत ही कमजोर रहें, फिर भी स्वाभिमान का जो पाठ उन्होंने अपने बाबा, बाबा साहिब डॉक्टर अंबेड कर से सीखा था, उससे टस से मस नहीं हुए, कर रहे थे, अचानाक पंडिरोशांकर उन्हों के घर में आये, और उनको कहने लगे, कि आहिदास, तुम इत्ते बड़े नेता हों, और जोपड़े में रहते हैं, मैं आपको मंत्री बनाता हूं, और रहने के लिए अच्चा बंगला देता हूं, गाली देता हूं, तो उस वक्त उन्होंने कहा, वो उनको काका कहते थे, शुकल काका, उन्होंने बोला, अउले बाबुने, शुकल काका, मुझे तो मंत्री तो बनना ही है, लेकिन आपके गुलामी के इस सरकार में मुझे मंत्री नहीं बनना, जिस दिन परंपुजे डाक्टर बाबा साब अंबेट करके विचारों की सरकार आएंगी, तब मैं मंत्री जरूर बनूंगा, अगर मुझे संदी मिली तो, और उन्होंने आई हुई आफर मंत्री पत की ठुगरा दिये, ये बाबा साब अंबेट करके आंदोलन में, एक निश्वार्त भूमिका निभाने का और निश्टवान रहने के जो काम है, वो आवले बाबु आई हुई आफर मंत्री पत की ठुगरा दिये, ये बाबा साब अंबेट करके आंदोलन में, एक निश्वार्त भूमिका निभाने का और निश्टवान रहने के जो काम है, वो आवले बाबु ने किया है आवले बाबु जितने बड़े और प्रभावी नेता रहे, उतने ही बड़े विचारक भी, और उनका शिक्षा तथा उसके प्रचार प्रसार, और छात्रों को सुविधाय प्रदान करने पर भी बड़ा जोर रहा बाबु जित्वारस थापित नालंदा हुस्टल, उसकी परिनती है आवले बाबु देश की राजनीती से लेकर अंतरराश्ट्री राजनीती तक की बराबर दखल लेते रहे देश में जब हिंदी चीनी भाई-भाई का नारा गुंच रहा था और 1962 के चीनी आकरमन से देश पस्थ हो गया था तो आवले बाबु चीनी विस्तारवाद पर भी ततकालिन प्रधान मंतरी पंडित जवारला नहरु को चेताने से नहीं चुके और अपनी आर्थविवस्था को भारने के लिए जनता से एक-एक रुप्या अनुदान लेकर उसे राष्ट्रिय कोश में जमा कराया आवले बाबु की राजनितिक समझ से ये स्पष्ट हो जाता है कि वे रचनात्मक राजनिती में विश्वास रखते थे बाबा साहब डॉक्ट रामबिट करने जे बहुत धम के दिक्षा लेने का निर्णे किया तो बहुत सारे लोगों को ऐसे लगा कि अगर हम बहुत बन जाते हैं तो हमें रिजर्व केटेगरी से इलेक्षन लेडना मुश्किल हो जाएगा इसलिए कुछ लोगों का इस बात के लिए सहमत ही नहीं थी कि इलेक्षन के पहले बहुत धम्म की धम्म चकर प्रवर्तन की धम्म दिक्षा लेने की बात हो जाएं और इसलिए उन्होंने पूरी कोशिश की थी कि हम इस बात के लिए सहमत नहीं हैं परन्तु आवले बावु ने कहा कि कुछ भी हो जाए हम बाबा साफ डॉक्ट रामबट करके कहने के मुताबिक हम दिक्षा भूमी पर जाकर बाबा साफ डॉक्ट रामबट करके द्वारा धम्मदिक्षा का स्वीकार करेंगे और इसे इसमें किसी भी तरह की है किसी भी तरह क हम अवरोध नहीं आने देंगे और ये कहने के बाद बाबा साफ डॉक्ट रामबटकर की धम्मदिक्षा 14 अक्टोबर 1956 में यशश्वी काम्याब हुई आज हम प्रतिक विधर्ब के मसले पर विधर्ब और देश की राजनीती को गर्माता देखते हैं लेकिन उस वक्त आवले बाबु ने प्रतिक विधर्ब की मांग के साथ दिल्ली पर मूर्शा निकाला वो भी हजारों कार्यकरताओं के साथ बाबा साब ने कहा कि मैं ये चाहता हूँ कि महराष्टा के तीन हिस्ते होने चाहिए एक बंबई परांथ होना चाहिए पश्शिम महराष्टा का दूसरा होना चाहिए महराठवाडा का और तीसरा होना चाहिए विधर्ब का अब बाबा साब डॉक्ट रामबिटकर का इस बारे में बहुत ही जोरदार समर्थन है बाबा साब कहते हैं कि अशुका समराठ के अशुका के जमाने में भी तीन महराष्टा की बात आई है उसमें एक महराष्टा जो है वो विधर्ब है और विधर्ब का उलेग भी पालिसाहित्य में आता है ये कहते हुए आवडे बाबु ने कहा कि बाबा साब डॉक्ट रामबड करके आदेश के मुताबिक बाबा साब डॉक्ट रामबड करके तत्व घ्यान के मुताबिक उनके मिचारों के मुताबिक आवडे बाबु ने अपने जीवन का लक्ष बना लिया और फिर यहां के जो बापु जी अने थे जमवंत्रा धोटे थे राजे विश्वेश्वर राव थे वहां के कॉंग्रेस के जो वासनिक थे और इतने सारे लोग बाकी जो थे जैसे वो तमाम लोगों को इकठा करके आवड़े बाबु ने यहां विदर्व का अंदोलन चलाया बाबसाब डॉक्टर मेडगर का जनता के नाम सीधा संदेश था कि हमारा संगर्श स्वतंतरता के लिए है नकि हमारे पारिवारी की या व्यत्तिगत हीत के लिए हमें न्याय चाहिए हमारा प्रतिन धीत्व चाहिए बाबा साहब डॉक्टर मेडगर की ये बात आउले बाबू के जिवित संघर्ष का घोशना पत्र थी और इसे आधार बना कर वे जिवन भर संघर्ष रत रहे अपने आंदोलन की सफलता के लिए उन्होंने कई सत्यागरह समितियों का गठन किया था कि वनीसो अर्तालिस में तब आवड़े बाबू और कुछ कारे करताओं को जेल में डाल दिया गया कम से कम छे महिने तक वह कारावास में थे और छे महिने के बाद में उनकी जब कारावास से शुटका हुई तब ये नागपूर के जेल से लेके तो अभ्यंकार रोड जहां समता सैनिक दल का अफिस था वहां तक के उनकी एक जुलूस निकाला गया और उसके बाद में पंडित रिवराम कवाड़े इनकी अध्यक्सिता में एक सभा हुई और सभा में जिन जिन सैनिक वहां जेल में गयते उनका सब सतकार हुआ और आवड़े बाबू के भी कार्य का लोगों को परिचे हुआ और ये नागपूर की जनता ने उनको फिर याने पुढ़ारी या कर्मवीर पद्वी से नवा जा गया 14 अक्टूबर 1956 की दिक्षा के बाद बाबा सहब डॉक्टर मेडिकर का महा प्रयान हुआ और दिक्षा भूमी तथा धम दिक्षा का महत्प बरकरार रखना ये बड़ी जिम्मेदारी बाबा सहब के बाद वाली इस लिडर्शिप पर आन पड़ी दिक्षा भूमी के जमीन की कानूनी लड़ाई में आवले बाबो का योगदान बड़ा महत्पूर्ण है 22 जूले 1962 में उन्होंने विदान सभा में ये खाजगी विदेक पेश किया कि नागपूर की जो बड़ भूमी है जहाँ बाबा साब ने दिक्षया दी है लाको अनुयायों के साथ में तो वो भूमी हम बड़ो को सोपी जाए और इतना हिंदी में प्रभावी भाशन हुआ तो भाशन पे इतने मोहित हुए ततकालिन जो मुख्यमंद्रिते एश्वं कि अपन वापस ले लो तो इस प्रकार से फिर चावदा एकड के लिए चावदा एकड भूमी जो है वो बोद्दो को सोपी जाए इसके लिए भी कापी आंदोलन चलाया लेकिन आवड़े बाबू ने कभी यह नहीं बोला कि मैंने यह भूमी मिली जमीन मिली क्योंकि वो ज जब देखा कि यह सरकार जमीन इमानदारी के साथ देने के लिए तैयार नहीं है तो उन्होंने एक दिन अपने कारे करताओं को साथ में ले जाकर दिक्षा भूमी पर एक रात में भगवान बुद्ध का पेडेस्टल तैयार किया मूर्ती का और वहां भगवान बुद्ध क कि मूर्ती भिठाल दी लूसरे दंदू पुलिस ने पूछा कि यह अतिक्रमन है किसने यह मूर्ती लगाई तो बड़े बड़े नेता इनने नाकार दिया उन्होंने हूंकार नहीं दी उन्होंने होकार नहीं दिया और आखिर में जब आवले बाभू को पूछा गया तो उ आवले बाबु एक कुशल अधिवक्ता भी रहें और एक अधिवक्ता की अपने मुल्यों की रक्षा में क्या और कैसे भूमी का बनती है इसका अच्छा उधारन उन्होंने प्रस्तूत किया तब जब 14 अक्टूबर 1956 की धमदिक्षा को राजनेतिक सभा कहा गया 1963 में यहां हाई कोड ने एक निन्ने दिया था कि 14 अक्टूबर 1956 को जो बाबा सब अम्दिक्षा करने जो धमदिक्षा दी है वो धमदिक्षा ही नहीं थी तो वो एक राज के सभा थी और यह करने के लिए यहां के जस्टीस भवान संकर नियोगी इन्होंने बहुत महिनत ली और उन्हें यह साबित किया ओड में कि यह जो है धमदिक्षा यह धमदिक्षा ही नहीं थी तो केवाल यह राज के सभा थी इसलिए आवले बाबुने हाई कोड की जज्मेंड की कॉफी निकाले उसका हिंदी मरा साय्हाथी अनवात किया और जंता में जाकर जंता को निर्मे पिलाया और उनसे वरगन ही जमां की शुफ्रीमिकार में गहले और सीप्रिम कोड में से जाकर उन्होंने यह मैं जो था हाइपोड का उस द्र्यमिक को सुप्रिम तीन अक्तुबर 1957 को Republican Party of India की स्थापना हुई एडोके ढर्दास आउले बाबु Republican Party के उपधेक्ष चुने गए बाद में वे Republican Party के अधेक्ष भी पने आउले बाबु की आंदोलन के प्रति लगन, विश्वास और समरपण उनके चरित्र में भी छलकता है आवडे बाबु का ये दावा रहा कि बाबा साफ डॉक्टर रामबेटकर के अलावा उनका कोई नेता नहीं है और बाबा साफ डॉक्टर रामबेटकर का जो भी तत्वग्यान है वो तत्वग्यान उनका मार्गदर्शक है इसलिए उन्होंने बाबा साथ डॉक्टर रामबट करके विचारों को जीवन भर कहीं भी उससे भी चलीत नहीं हुए हर बार आउड़े बाबु ने बाबा साथ डॉक्टर रामबट करके विचारों के खिलाब कोई भी कृती नहीं की उधार्ण के तोर पे उन्होंने बाबा साब डॉक्ट रामबिटकर ने कहा था कि कॉंग्रेस ये जलता घर है उसमें हम लोगोंने नहीं जाना चाहिए जो लोग जाएंगे वो जलकर खाक हो जाएंगे और इस बात को हरिदास बाबो आवड़े ने पूरे जीवन भर इसके कोशिश की और कभी भी उन्होंने कॉंग्रेस पार्टे के साथ Somehow करने की, उनके साथ काम करने की कोशिश नहीं की बाबा साब डॉक्ट रामबिटकर की पारटी को अलग ही जिसे विशेशता पुर्ण विशेश संगटन वाली पारटी करके लोगों के सामने रखने का प्रयास किया और बावा साब डॉक्टर रामबिटकर का धार्मी तत्वग्यान हो, राजकीय तत्वग्यान हो, सामाजिक तत्वग्यान हो, उन्होंने उससे भी थोड़ा सा भी अपने जीवन में अंतर नहीं आने दिया और उन्नेने पूरी तरसे ये कोशिश की के राज की ये सभा क्योंनो हो वहां मिटिंग की जब समारप हो आ करता था तो आवले बावु नथी में सरणंग अयंग, बुद्धों में सरणंग वरंग, नथी में सरणंग अयंग, दम्मों में सरणंग वरंग, नथी में सरणंग अयंग, संगों में सरणंग वरंग, ऐसा कहके एतेन सच्च वज्जे न हूतुमें जय मंगलम, ऐसा कहके उस सभाका अंत किया करते थे, शेवट किया करते थे, समारोप किया करते थे। आवाज बंद हो गई। और अस्पताल तक पहुंचने से पहले ही आवले बाबु ने अंतिम सांस ले ली। शेवट किया करते थे, समारोप किया करते ज्यारा तक पहुंचने सांस बंद हो गई। प्लाव कर दो जो प्लाव को अजय कर दो रार आदाने, प्लाव कर दो कर दो और दो जाता दो जाता है।